नमस्कार फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है businessvala hindi में। तो आज मैं एक नया बिजनेस लेकर आया हूँ। तो इस बिजनेस में इन्वेस्टमेंट सिर्फ पाँच दस हज़ार है और प्रॉफिट आप महीने का घर बैठे घर बैठे काम करके आप एक लाख बीस हज़ार इतना प्रॉफिट निकाल सकते हो। तो ये बिज़नेस सिर्फ पैकेजिंग करके बेचने का बिज़नेस है। बहुत इजी बिज़नेस है, कोई भी बंदा कर सकता है। अगर आप कॉलेज करते हुए करते हो तो भी आप कर सकते हो, अगर आप फुल टाइम करना चाहते हो तो भी इसमें बहुत अच्छा प्रॉफिट है। तो मैं एक पॉइंट बताना चाहता हूँ कि एक वीडियो के बीच में ऐसा पॉइंट है कि उसके बिना आप ये बिज़नेस नहीं कर सकते। तो वीडियो बिल्कुल ही स्किप मत कीजिए, तो वीडियो पूरा देखिए तो आपको पता चलेगा कि वो पॉइंट कौन सा है। तो अभी मैं बिज़नेस की तरफ आता हूँ। तो ये बिज़नेस है चाय पत्ती का बिज़नेस। तो अभी आप, आपको लगेगा चाय पत्ती पत्ती का बिज़नेस, इसमें कितना प्रॉफिट है, या फिर हम लोग तो हर रोज़ हर महीना ख़रीदते हैं और हमारे घर में सबके घर में होता है, या फिर बहुत इजी अवेलेबल होता है, तो इसमें कंपटीशन ज़्यादा होगा या फिर प्रॉफिट कम होगा, तो कैसे ये करे। तो इस सारे सवालों के जवाब मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो इस बिज़नेस में जो रॉ मटेरियल लगता है, जिसको ख़रीदने के लिए हम लोगों को पाँच से दस हज़ार रुपये लगने वाले हैं, तो वो है पहली चीज़ पैकेजिंग मशीन, दूसरी चीज़ जो वेट का कांटा होता है तो वो वेट करने के लिए, और तीसरी चीज़ जो हमारी चाय पत्ती है वो, और चौथी चीज़ पैकेजिंग बैग। तो मशीन का जो है और जो वेट मशीन है, तो वो दोनों मशीन का मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो उस पर क्लिक करके आप लोग इसकी प्राइस चेक कर सकते हो। और अभी हम लोग बिज़नेस की तरफ आते हैं फिर से। तो खर्चा इसमें कितना है, तो एक सौ चालीस रुपये में हम लोगों को चाय पत्ती मिल जाएगी, प्लस दो रुपये की पैकेजिंग बैग आपको लगेगी। तो एक किलो के लिए टोटल चार पैकेजिंग बैग लगेगी। तो हम लोग पैकेट बनाने वाले टू फिफ्टी ग्राम्स के पैकेट, मतलब एक किलो में चार पैकेट हमारे बनेंगे, तो उसके लिए एक पैकेट को थर्टी फाइव रुपीज़ इतना खर्चा आएगा, प्लस दो रुपये पैकेजिंग बैग का, और ट्रांसपोर्ट के लिए हम लोग तीन रुपये उसमें ऐड करेंगे। तो टोटल अराउंड हो गया चालीस रुपये। टू फिफ्टी ग्राम का एक चाय पत्ती का पैकेट बनाने के लिए टोटल चालीस रुपये इतना हम लोग खर्चा पकड़ेंगे। और अभी हम लोग आते हैं सेल्स और प्रॉफिट की तरफ। इसमें सेल्स कितने हैं या फिर इसमें प्रॉफिट है क्या, उतरना चाहिए या नहीं। तो इसमें प्रॉफिट कितना है वो मैं आपको अभी बताता हूँ। टोटल खर्चा हम लोगों का आया चालीस रुपये, और इसको बेचने के टाइम पचास से पचपन रुपये इतना हम लोगों को रेट मिलेगा बेचने के लिए। तो इसमें फ़ायदा टोटल पंद्रह रुपये रिटेल का फ़ायदा है और दस रुपये होलसेल का फ़ायदा है। एक किलो के पीछे टोटल हम लोगों को चालीस रुपये इतना फ़ायदा होगा। और अगर हम लोग एक दिन का टोटल मैक्स टू मैक्स हम लोग अगर फुल टाइम कोई बंदा करता है तो सौ किलो इतना मैं एवरेज पकड़ लेता हूँ कि सौ किलो अगर वो प्रोसेस करेगा और बेचेगा एक दिन का, तो उसको एक दिन का प्रॉफिट, सिर्फ प्रॉफिट में बताता हूँ, चार हज़ार रुपये एक दिन का प्रॉफिट निकलेगा और महीने का निकलेगा एक लाख बीस हज़ार रुपये।
और अगर कोई पार्ट टाइम करता है या फिर उसके पास टाइम कम है, थोड़ी ही देर काम करता है, पाँच छः घंटे आठ घंटे काम करता है या फिर उससे भी कम करता है, तो वो बंदा पचास किलो भी एक दिन का अगर बेचता है तो उसको हर दिन दो हज़ार रुपये इतना प्रॉफिट निकलेगा। वो महीने का, महीने के एंड में साठ हज़ार रुपये इतना प्रॉफिट टोटल बनता है चाय पत्ती के बिज़नेस में। तो अभी ये हो गया टोटल कैलकुलेशन कि कितना इसमें प्रॉफिट है। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि जो मेन पॉइंट है मार्केटिंग, मतलब बनाना तो आपको आएगा पर सेल्स करना ये बहुत लोगों को नहीं आता, इसलिए वो प्रॉफिट में नहीं आते। तो सेल का मैं थोड़ा सा बताता हूँ। आपको आकर्षक पैकिंग करनी है, मतलब अगर कस्टमर आपके पैकेट की तरफ देखता है तो उसको खरीदना, खरीदने का मन होना चाहिए। दूसरा जो पॉइंट है वो है कि आप मार्केटिंग खुद से करो, खुद उधर जाओ, आपके आसपास जितने भी रिसोर्सेज है, दुकान है, शॉप है, ग्रोसरी स्टोर है, मॉल है, या फिर बिल्डिंग में आस, आपके आसपास जितने भी आपके लिए सोर्स है उन सभी लोगों के पास जाओ और आपका प्रोडक्ट दिखाओ, बेचने का ट्राई करो। तीसरा जो पॉइंट है वो बाकी लोगों से थोड़ा सा अपने प्रोडक्ट का प्राइस कम रखो। तो ये बहुत मतलब वैल्यूएबल पॉइंट है। अगर आपका प्रोडक्ट कम रेट में आएगा तो थोड़ा सा ज़्यादा चांसेस रहेगा कि आपका प्रोडक्ट लोग परचेस करेंगे। तो अभी मैं वीडियो के शुरुआत में मैंने एक पॉइंट बताया था कि एक चीज़ मैं बताता हूँ कि वो अगर आपके पास नहीं है तो आप ये बिज़नेस नहीं कर सकते। तो वो चीज़ है लाइसेंस। तो ये लाइसेंस कौन सा है, जैसे हम लोग शॉप निकालने के वक्त शॉप एक्ट निकालते हैं गवर्नमेंट के लिए, गवर्नमेंट का, तो उसी तरीके से हम लोग अगर फूड का कोई बिज़नेस करते हैं तो उसके लिए हम लोगों को फूड लाइसेंस लगता है। तो इसके लिए आप ऑनलाइन निकल सकते हो, सौ डेढ़ सौ रुपये में ये फूड लाइसेंस आपको निकल जाएगा। तो आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और businessvala hindi इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नीचे वाला रेड कलर का बटन दबा दीजिए। धन्यवाद।